हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको रवा बेसन के लड्डू बनाना सिखा रही हूँ। बहुत टेस्टी बनते हैं और झटपट बनते हैं। घर में कुछ ना कुछ हमें स्वीट खाने के लिए चाहिए होते हैं तो ये घर की चीज़ बड़ी अच्छी बनती है। इसमें कुछ हम ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करेंगे। घर का बना हुआ घी अगर है तो बहुत ही बढ़िया बात है। तो चलिए किचन की तरफ चलते हैं और बनाते हैं रवा बेसन के लड्डू।
हमें चाहिए दो कप बेसन, एक कप बारीक सूजी, दो कप पाउडर शुगर, थोड़ी सी इलायची पाउडर और एक कप घी। घी हम पूरा नहीं डालेंगे, थ्री फोर्थ कप ही डालेंगे। पहले हम ड्राई बेसन और ड्राई रवा भून लेते हैं। इसका कलर चेंज होने के बाद हम बेसन में पहले घी डालेंगे। घी हम पहले थ्री फोर्थ कप ही डालेंगे, पूरा घी नहीं डालेंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम एक्स्ट्रा ऐड करेंगे। घी डालने के बाद बेसन हल्का पतला हो जाता है। इसी में हम रवा डालेंगे। हमें रवा को अलग से घी में भूनने की ज़रूरत नहीं है। ड्राई रवा हमने भुना था, वो इसमें हमने ऐड किया हुआ है। अभी इसको हम थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि वो मिक्स हो जाएगा। अब इसके ऊपर हम हल्का सा दूध छिड़केंगे। हल्का दूध छिड़कना है हमें, एकदम दूध नहीं डालना है ताकि उसके दाने दर दरदरे बन जाएंगे। तो जब हम लड्डू बनाएंगे और खाएंगे तो वो दरदरापन हमें महसूस होगा, बड़ा अच्छा टेक्सचर आता है। तो हल्का फुल्का हम इस पर दूध डालेंगे। अभी इसको हम ढक के रखेंगे और अभी ड्राई फ्रूट डाल लेंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे और इसमें हम शुगर पाउडर भी ऐड करेंगे। शुगर पाउडर को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हल्का ठंडा होना चाहिए, गर्म में आप नहीं डालोगे। और अब इसके हम अच्छे से लड्डू बनाएंगे। बहुत जल्दी लड्डू बन जाते हैं क्योंकि घी है, अभी थोड़ा सा हल्का गर्म भी है तो लड्डू बनने में आसान भी हो जाता है। बड़े स्वादिष्ट लड्डू बनते हैं। आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।